नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। जैसा कि आप सब देख रहे हैं कि corona का जो है प्रकोप काफ़ी ज़्यादा इस समय हो गया है और इसका कम्युनिटी स्प्रेड हो गया है, जिसकी वजह से डेली हमारे देश में दो से तीन लाख लोग नए corona संक्रमित पाए जा रहे हैं। हालांकि संतोष की बात यह है कि इसमें से अधिकांश लोग जो है घर पर ही थोड़ी बहुत चिकित्सा लेने के बाद जो है ठीक हो जा रहे हैं। ऐसे में सबसे ज़्यादा समस्या आ रही है कि जो क्रिटिकल पेशेंट हैं उनमें oxygen का लेवल जो है काफ़ी तेज़ी से गिरने लगता है। और oxygen level कैसे हम देखेंगे, इसके लिए हमको pulse oximeter की ज़रूरत पड़ती है। pulse oximeter के द्वारा ही हम अपने oxygen का यानी कि SpO2 का लेवल मॉनिटर कर पाते हैं। लेकिन जिस तरीके से रोगियों की संख्या बढ़ती चली जा रही है, उसी हिसाब से जो है मार्केट में pulse oximeter काफ़ी तेज़ी से कम होते चले जा रहे हैं, क्योंकि इनकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा है और ऐसे में जो कहीं अगर मिल भी रहे हैं तो काफ़ी ज़्यादा महंगे मिल रहे हैं। तो ऐसे में जाहिर सी बात है कि ऐसा कौन सा विकल्प है जिनको हम pulse oximeter की जगह पे इस्तेमाल कर सकते हैं। <clears throat> तो दोस्तों, आप सबने देखा होगा कि बहुत लोग smartwatch के शौकीन होते हैं और बहुत लोग smart watch पहनना पसंद भी करते हैं। तो आजकल smart watch में SpO2 का फंक्शनलिटी भी आजकल आने लगा है। तो अगर आपके पास pulse oximeter नहीं है तो ऐसे में इसका एक बेहतर विकल्प हो सकता है कि आप smartwatch ले लें और ऐसे smart watch लें जिसमें आपको SpO2 measurement की फैसिलिटी हो। तो अलग-अलग जो कंपनियों के smart watch भी आते हैं और अगर सस्ते में ख़रीदना चाहें तो आप स्मार्ट बैंड भी ले सकते हैं। तो ऐसे में pulse oximeter के रूप में आप स्मार्ट बैंड या smart watch का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो ऐसे कुछ smart watch और स्मार्ट बैंड के जो है लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप जाकर वहाँ विजिट कर सकते हैं। तो अपनी पसंद के हिसाब से आप उसको ले लें और अपने oxygen का मेजरमेंट आप उससे कभी भी कहीं भी कर सकते हैं। तो इसी के साथ मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।